दोस्तों, आज बिल्कुल ही कम budget में आपका सीढ़ी किस तरह से Construction किया जाता है, आज उस पर बात करेंगे। क्योंकि आरसीसी का वर्क करने में हमें पता है कि जब सीढ़ी का Construction करते हैं तो लगभग एक लाख से लेके डेढ़ लाख, दो लाख तक का Construction कॉस्ट चला जाता है सिर्फ Stair के डिजाइन करने में। और आज उसी पे बताएंगे कि आप इसमें कॉस्ट कटिंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि मिडिल क्लास लोगों के लिए Construction करना एक बहुत ही बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य होता है। और उसके साथ ही RCC member with frame structure अगर करवा रहे हैं तो फिर कुछ ज़्यादा ही आपको प्रॉब्लम में दे डाल सकता है। तो आज उसी पे लेके आए कि सीढ़ी का Construction किस तरह से कर सकते हैं। तो जैसे ही देखते हैं कि सीढ़ी जब हम लोग डिजाइन करते हैं तो हमें सबसे पहले उसका Shuttering करना होता है, उसके बाद स्पेस निकालना होता है। लेकिन यहाँ पे सबसे छोटे से जगह में सबसे बढ़िया Construction किया गया है। ये छः फीट चौड़ा में और नौ फीट आपका स्पेस लिया गया है लंबाई में, चूँकि इसका कैंटिलीवर बाहर निकाल गया है और इसका जो स्लैब का कास्टिंग हुआ था उस पर हमने ब्रिक वर्क के साथ वर्क किया है, जिससे इसका 50% आरसीसी कॉस्ट आपका बच गया और ईजिली आपका सीढ़ी काम में आ सकता है। अब इसके ऊपर आप फाइनलाइजेशन में कुछ भी यूज कर सकते हैं, जैसे ग्रेनाइट यूज कर लीजिए, टाइल्स यूज कर लीजिए, या आपको जिस तरह से अपीयरेंस करना है आप उस तरह से वर्क में ला सकते हैं। तो ब्रिक वर्क देने से हमारे पास दो तरह के कॉस्ट बच जाते हैं, एक तो मटेरियल कॉस्ट बचती है, दूसरी लेबर कॉस्ट भी बचती है, और तीसरा Shuttering जब हम लगाते हैं तो वह पटरा भी हमारा कुछ हद तक बच जाता है। इसलिए हम लोग बोलते हैं कि 50% तक आपका आरसीसी कॉस्ट इस Stair design करने में बच जाती है। अब बात कर लेते हैं कि क्या ये स्ट्रेंथ उतना ही देगा? बिल्कुल देगा, क्योंकि Stair हमारा एक वे होता है, रास्ता होता है लोगों को ऊपर आपका फ्लोर टू फ्लोर कनेक्ट करने के लिए। तो इस तरह से दिमाग में ये मत रखिएगा कि क्या इस तरह की सीढ़ी आपके लिए हानिकारक होगी या कुछ इस तरह का कि आपको लोड बियर नहीं कर सकता। लोड बिल्कुल बियर करेगा। पहले ज़माने में आप देखते होंगे जहाँ बावरी बनती थी या कुछ इस तरह के भी चीज़ बनते थे तो वहाँ पे ब्रिक वर्क का ही Stair बनाया जाता था। तो ब्रिक वर्क उसमें भी रेड ब्रिक है, तो लोड बियर करने के लिए रेड ब्रिक काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसलिए हम लोग सीढ़ी के Construction में जहाँ पे कॉस्ट की कटिंग करनी होती है वहाँ पे हमारे पास ऑप्शन होता है कि रेड ब्रिक का हम जो है राइजर और ट्रेड में ला सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि फ्लैट हमेशा आरसीसी बनाइए, नहीं तो कॉस्ट अगर ब्रिक की बात करें तो ज़्यादा भाग जाएगी, इसलिए फ्लैट हमेशा आरसीसी का Construction करिएगा। अब दूसरी चीज़ आती है कि स्पेस को बढ़ाने के लिए क्या किया जाए। तो यहाँ पे मेंटेनेंस करने के लिए जो आरसीसी का बगल से जगह थी तो कोपला निकाल के और उस जगह सामान रखने में या कुछ आपका सीनरी बनाने के लिए ये जगह छोड़ सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपको आर्किटेक्चर प्लान किस तरह से करना है। लेकिन जहाँ बात हो गई कॉस्ट कटिंग की, तो Stair आप कॉस्ट कटिंग करके इस तरह से बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।